अस्सलाम वालेकुम क्लास। आज हम पढ़ने जा रहे हैं प्लानिंग एंड गोल सेटिंग, जो कि चैप्टर एट है आपकी मैनेजमेंट की बुक का। प्लानिंग एंड गोल सेटिंग के अंदर हम बेसिकली देखेंगे कि सबसे पहले जो है वो डिफ़ाइन करेंगे कि प्लानिंग होती क्या है, फिर उसका प्रोसेस क्या होता है, फिर उसको क्लासीफाई करेंगे उसकी ऑर्गेनाइजेशनल गोल के पॉइंट ऑफ व्यू से, फिर हम कंपेयर करेंगे और कोशिश करेंगे ये जानने की कि हम कैसे जो है वो फंक्शनली जो है लिस्ट बना सकते हैं, डेवलप कैसे कर सकते हैं स्किल्स ताकि आप एक अच्छी जो है वो प्लानिंग कर सकें। और उसके बाद फिर हम देखेंगे कि कंटेम्प्रेरी इश्यूज़ करंटली यानी कि जो इश्यूज़ आते हैं प्लानिंग के दौरान उन इश्यूज़ को हम देखेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि प्लानिंग क्या होती है। अगर हम प्लानिंग की डेफिनेशन की बात करें तो ये एक ऐसी मैनेजेरियल एक्टिविटी है कि जिसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं कि आप सबसे पहले किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स को डिफ़ाइन करते हैं, उसके बाद एक इस्टेब्लिश करते हैं स्ट्रैटेजी ताकि आप उन गोल्स को अचीव कैसे कर सकते हैं। फिर आप क्या करते हैं, आप अपने प्लान्स को डेवलप करते हैं कि आपने अपनी वर्क एक्टिविटीज़ कैसे करनी है। लाइक अगर हम जर्नली प्लानिंग की बात करें तो आप अपने ओबियसली डेली रूटीन की प्लानिंग करते हैं, या आपने किसी ट्रिप पे जाना हो तो you plan कि आपने किस रूट से जाना है, किस टाइमिंग में जाना है, ताकि आप फुली जो है वो उसको एंजॉय कर सकें। तो जब हम बात करते हैं प्लानिंग की मैनेजेरियल के पर्सपेक्टिव से, क्योंकि हम मैनेजमेंट पढ़ रहे हैं, तो मैनेजमेंट के अंदर सबसे पहले जो है हम अपने ऑर्गेनाइजेशन के गोल डिफाइन करेंगे कि हमें अगर प्रॉफिट का टर्नओवर करना है या हमें अपने एम्प्लॉयज़ को ट्रेंड करना है तो हमें अपना एक बेंच मार्क सेट करना होगा। उसके बाद हम स्ट्रेटजी सेट करेंगे कि हम स्टेप बाय स्टेप किस तरह से उन गोल्स को जो है वो अचीव कर सकते हैं और फिर उन गोल्स को अचीव करने के लिए एक्टिविटीज़ क्या होनी चाहिए। लाइक अगर कोई फर्म जो है वो मैनुअल से ऑटोमेटिक के ऊपर शिफ्ट हो रही है और उसके वर्कर्स जो हैं वो इस चीज़ से टोटली अनअवेयर हैं, तो वो किस तरह से जो है वो इनको शिफ्ट करें कि उनकी वर्क लोड भी जो है वो बैलेंस रहे, काम चलता रहे और डिस्टर्बेंस ना आए। इसके बाद आती है जी फॉर्मल प्लानिंग। फॉर्मल प्लानिंग क्या होती है कि इसमें स्पेसिफिक गोल्स होते हैं स्पेसिफिक टाइम पीरियड के लिए। लाइक लाइक अगर आपके, जैसे मैंने अभी बात की थी कि आपकी ऑटोमेटिक पे आप लोग शिफ्ट हुए हैं तो वो स्पेसिफिक टाइम के लिए आपका एक गोल सेट हुआ कि आपने अपने वर्कर्स को भी मैनुअल से ऑटोमेटिक पे शिफ्ट करना है, तो उनको ट्रेनिंग देनी है। तो वो आपने छः माह में, एक साल में, एक माह में, जितना भी depending on the organization need कि उसके टाइम फ्रेम के अंदर आपने उनको सेट करना है। और इसमें क्या होता है कि आप रिटर्न भी होता है, ऑर्गेनाइजेशन मेंबर्स जो हैं वो लिखे भी जाते हैं और सब कुछ जो है वो वर्क लिखा जाता है। और वो जो प्लानिंग होती है वो किसी एक बंदे के पास ऑथराइज नहीं होती है, बल्कि जो ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर्स होते हैं उनको भी पता होता है कि ऑर्गेनाइजेशन क्या, क्यों, कब करने जा रही है और वो अपने गोल्स को कैसे अचीव करेगी।
Moving on, why do managers plan? कि मैनेजर्स को प्लानिंग करने की ज़रूरत ही क्यों आ जाती है? ऐसा क्यों नहीं होता कि मैनेजर रैंडमली जो है वो कोई भी काम कर लें? तो पर्पस क्या है प्लानिंग का कि मैनेजर्स क्यों प्लान करते हैं? तो इसमें सबसे पहले आता है कि आपको प्रोवाइड करता है डायरेक्शन। देखें, अगर हम बात करते हैं मैनेजर हाँ मैनेजर्स की कि मैनेजर्स जो हैं वो काम करते हैं ऑर्गेनाइजेशन के लिए। ऑर्गेनाइजेशन जिस भी पर्पस के लिए बनी होगी उसके एम्प्लॉयज़ को पता होगा, उसके टॉप टू बॉटम एम्प्लॉयज़ को पता होगा कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन का मकसद क्या है। तो उसकी अपनी प्लानिंग के साथ साथ जो है वो उसके काम करेंगे और अपने जो है वो अचीव करेंगे। लाइक like अगर कोई एनजीओ है तो एनजीओ का पर्पस जो है वो पता होगा उसके एम्प्लॉयज़ को कि उसके एम्प्लॉयज़ जो हैं वो किस तरह से नॉन गवर्नमेंट एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, उन्होंने किस तरह से सर्विसेज देनी है और जो नॉर्मल ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं जो प्रॉफिट अर्न के लिए बनी होती हैं तो उसके एम्प्लॉयज़ को भी पता होता है, तो वो फिर कंट्रीब्यूट करते हैं। उससे क्या होता है, एम्प्लॉयज़ को, मैनेजर्स को पूरी जो है उनको एक डायरेक्शन मिल जाती है जिसकी वजह से जो है वो ईजिली काम करते हैं और टाइमली काम करते हैं। Second one is reduce uncertainty. देखिए, जब क्लियर होगा कि ऑर्गेनाइजेशन का मकसद क्या एक टेक्सटाइल फर्म है, प्रॉफिट अर्न करने के लिए बनी हुई है, तो फिर क्या होगा, एम्बिग्विटी नहीं रह जाएगी एम्प्लॉयज़ के अंदर। उन्हें पता होगा कि हम एक फेयर और लीगल काम करें, एम्प्लॉयमेंट हमारी लीगल है, तो वो फिर हैप्पीली खुशी से जो है वो कंट्रीब्यूट करेंगे उस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। इससे क्या होगा कि आपकी मिनिमाइज हो जाएगी वेस्ट भी और रिडंडेंसी भी। रिडंडेंसी बेसिकली एक ऐसे फेज़ को कहते हैं कि जहाँ पे एम्प्लॉयज़ को उनके काम से निकाल दिया जाता है। तो जब एम्प्लॉयज़ को पता ही नहीं होगा कि उनके ऑर्गेनाइजेशन की प्लानिंग क्या है तो वहाँ पे इसके चांसेस बड़े बढ़ जाते हैं। लेकिन जब आपके क्लियर कट प्लान्स होंगे और वो टॉप टू बॉटम ट्रांसफ़र हुए होंगे तो फिर वहाँ पे रिडंडेंसी का चांस जो है वो बड़ा कम हो जाता है। उसके बाद ये सेट्स स्टैंडर्ड्स फॉर कंट्रोलिंग क्या होता है कि प्लानिंग भी हो गई, वो ट्रांसफ़र भी हो गई, तो फिर क्या होते हैं कि मैनेजर सेट करते हैं कि हमने अपनी एक्टिविटीज़ को किस हद तक कंट्रोल करना है कि हम अपने टारगेट्स को, हम अपने गोल्स को मीटअप कर सकें अपने टाइम स्पैन के अंदर अंदर। लाइक अगर हम किसी बैंक की बात करते हैं तो बैंक के मंथली प्लान्स भी होते हैं, वीकली भी होते हैं, सेमी एनुअली भी होते हैं। It depends on the like अगर ब्रांच होगी तो ब्रांच के प्लान्स जो हैं वो मंथ वाइज हो सकते हैं कि उनको अपना इतना जो है वो कैश वगैरह मेंटेन करना है या इतने उन्होंने अपने रिजर्व्स रखने हैं, इतने अकाउंट्स ओपन करने हैं ताकि उनकी बैंक की जो है वो उनकी ब्रांच की वर्थ बने। और बैंक की बात करेंगे तो बैंक ऑब्वियसली अपनी जो है बैलेंस शीट को देख रहा होगा कि ईयर एंड के ऊपर उसकी वर्थ कितनी होनी चाहिए। तो प्लान्स वेरीज, तो एम्प्लॉयज़ को पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि उनको कंट्रोल भी किया जा सके और लीड भी किया जा सके फिर आगे फर्दर।
Moving on to planning and performance, relationship between planning and performance. अगर हम प्रीवियस स्टडीज़ की बात करें तो नॉर्मली हमें पॉजिटिव रिलेशनशिप ही मिलता है प्लानिंग और परफॉर्मेंस के बिटवीन, लेकिन हम इसे रूल नहीं बना सकते हैं क्योंकि समटाइम ऐसा कुछ भी नहीं हो सकता है, कुछ उल्टा पुल्टा भी हो सकता है। देखें, अगर कोई फर्म बड़ी अच्छी प्लानिंग करती है तो परफॉर्मेंस में मे भी कोई ऐसा एक्सटर्नल फैक्टर भी उसको इन्फ्लुएंस कर सकता है कि उसकी performance up to the mark ना जाए। तो मेजरली पॉजिटिव रिलेशनशिप्स मिले हैं, लेकिन इसको रूल नहीं बनाया जा सकता है। अगर हम बात करते हैं कि formal planning associated with formal planning, देखिए हमने अभी पढ़ा था कि फॉर्मल प्लानिंग क्या होती है कि एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड की होती है, स्पेसिफिक गोल्स होती है, और सेकंड आपके सारे मेंबर्स को पता होता है कि ऑर्गेनाइजेशन क्या करने जा रही है। तो उसमें क्या होता है कि आपके हायर चांसेस होते हैं प्रॉफिट के और रिटर्न ऑन एसेट, और पॉजिटिव फाइनेंशियल रिजल्ट आते हैं। क्योंकि जब आप फॉर्मल प्लानिंग करते हैं तो आपके पास टारगेट होते हैं छः माह, एक साल, जितने भी आपने गोल सेट किए हुए हैं, प्लानिंग की हुई है, और आपको रिजल्ट्स चाहिए होते हैं। तो इसलिए बेहतर होता है कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो स्टार्टिंग में फॉर्मल प्लानिंग ही करे, एक लॉन्ग टर्म प्लानिंग की बजाय फॉर्मल प्लानिंग की तरफ तवज्जो दे। उसके बाद ये क्वालिटी ऑफ आपकी प्लानिंग जितनी होती है वो आपकी इफ़ेक्ट करती है आपकी परफॉर्मेंस को, और सेकेंडली आपके प्लान से ज़्यादा कि आपकी क्वालिटी क्या थी। कि अगर आपने अपनी परफॉर्मेंस, आपने टेक्सटाइल फर्म होने के नाते हुए आपने इतना आउटपुट देनी है तो उसके अंदर क्वालिटी कितनी आ रही है, आपके प्लान में क्वालिटी क्या है, क्या उसकी फिजिबिलिटी सारी आपके पास अवेलेबल है, उसके लिए रिक्वायरमेंट सारी पूरी हैं, तो फिर आपकी परफॉर्मेंस भी अच्छी आएगी। देन एक्सटर्नल एनवायरनमेंट जो है वो आपकी इम्पैक्ट कर सकता है आपकी प्लानिंग को, आपकी परफॉर्मेंस को। एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के अंदर आपकी गवर्नमेंट्स भी आ सकती हैं, आपके पॉलिटिकल सिनेरियोज आ सकते हैं, और वेदर वगैरह भी समहाउ इफ़ेक्ट कर सकता है। तो ये चीज़ें आपकी प्लानिंग को फिर इफ़ेक्ट कर सकती हैं और अल्टीमेटली इफ़ेक्ट कहाँ पे फिर फॉल करेगा आपकी परफॉर्मेंस के अंदर, और आपकी गोल्स अचीवमेंट में फ़र्क आ जाएगी। तो फिर वहाँ पे जो हमने बात की थी अभी कि पॉजिटिव रिलेशनशिप जो है वो फ़र्क हो जाएगा। उसके बाद आते हैं जी फॉर्मल प्लानिंग। आपकी कोई भी ऑर्गेनाइजेशन को स्टार्टिंग में एक लॉन्ग टर्म प्लानिंग करने की बजाय फॉर्मल प्लानिंग पे फोकस करना चाहिए। फॉर्मल प्लानिंग पे फोकस करने का एक बेनिफिट ये होगा कि जब वो छोटे छोटे से अपने गोल सेट करेंगे एक टाइम स्पैन के लिए, वो उनको अचीव करते चले जाएंगे, तो उनको अपनी फर्म के फ्लक्चुएशन का अंदाज़ा हो जाएगा कि उसकी टॉलरेंसी क्या है, वो कितनी हार्डशिप्स बेयर कर सकती है, उस पर एक्सटर्नल एनवायरनमेंट किस हद तक इन्फ्लुएंस कर सकता है। तो फिर उस ऑर्गेनाइजेशन की एक लॉन्ग टर्म प्लानिंग भी बड़ी सक्सेसफुल जाएगी और वहाँ पे हमें पॉजिटिव रिलेशनशिप ही मिलेगा।